जय हिंद दोस्तों, आज की इस क्लास में मैथ के प्रीवियस ईयर सवालों को सॉल्व करेंगे जो फरवरी 2023 में SSC GD एग्जाम में पूछे गए हैं। और आज की क्लास में मैंने केवल उन प्रश्नों को शामिल किया है जो सवाल ट्रिकी हैं और थोड़ा समय लेने वाले सवाल हैं, उन सवालों को आज मैं सॉल्व कराऊंगा। इसलिए ये क्लास आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप लोग क्लास को लास्ट तक जरूर अटेंड करें, इसी पैटर्न के आधार पर आपके एग्जाम में भी सवाल पूछे जाएंगे। और अगर यदि आप लोगों ने इससे पहले का क्लास नहीं देखा है तो चैनल पर जाकर के जरूर देख लें, और जो भी साथी इस चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। एक महिला 75 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से कार द्वारा एक निश्चित दूरी तय करती है और तुरंत उसी कार से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से प्रारंभिक बिंदु पर लौट आती है, तो कार की औसत चाल क्या है, ये आपसे पूछा गया है। तो जब भी ऐसा सवाल आ जाए, मान लीजिए ये से स्टार्ट की और यहाँ बिंदु बी तक गई, जाते वक्त इसका स्पीड कितना था 75 किलोमीटर प्रति घंटा और आते वक्त स्पीड कितना था 100 किलोमीटर प्रति घंटा। तो जब भी ऐसा सवाल आ जाए कि इस स्पीड से गई और इस स्पीड से तुरंत वापस आई तो इसका औसत चाल क्या है, तो आप एक फार्मूला लगाएंगे, क्या होता है टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई बटा एक्स प्लस वाई, ये इसका फार्मूला होता है। आप इसको मान लीजिए एक्स एक को और एक को आप मान लें वाई, ठीक है। तो दो गुना क्या हो जाएगा, दो गुना पचहत्तर और फिर क्या हो जाएगा गुना का सौ, और नीचे दोनों को जोड़ देना एक्स और वाई को, तो पचहत्तर और सौ को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ पचहत्तर आ जाएगा। अब इसको कैंसिल कर देंगे, पच्चीस से काटेंगे तो कितना बार में पच्चीस तिया पचहत्तर, और पच्चीस से इसको काटेंगे तो सात बार में पच्चीस सते एक सौ पचहत्तर। अब कैंसिल नहीं होगा तो कितना आ जाएगा, ऊपर में दो गुना तीन और गुना सौ, तो तीन दूना छः यानी छः सौ बटा कितना हो जाएगा सात, छः सौ बटा सात। अब इसको फ्रैक्शन में हटाएंगे तो कितना आ जाएगा, सात से इसको काटेंगे तो सती अठी छप्पन, ठीक है, बचा चार चालीस, तो सात पचे पैंतीस और पाँच आपका हो जाएगा चालीस बटा सात, यानी कि एवरेज स्पीड कितना हो जाएगा पचासी पूर्णांक पाँच बटा सात किलोमीटर प्रति घंटा इसकी औसत चाल हो जाएगी, ठीक है। तो किस ऑप्शन में आप देख सकते हैं, ऑप्शन नंबर दो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम बढ़ते हैं अगले सवाल पर, नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगर कोई डाउट रहता है, कंफ्यूजन रहता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। अब इस प्रश्न को देखिए, इसमें क्या पूछा गया है, ये एक घंटे में ग्यारह बेंच मरम्मत कर सकता है और बी एक घंटे में पाँच बेंच मरम्मत कर सकता है। जब वे मिलकर एक साथ काम करते हैं तो निर्धारित करें कि चौंसठ बेंच को मरम्मत करने में उसे कितना समय लगेगा। मान लीजिए यहाँ दिया हुआ कि ये जो है एक घंटे में कितना बेंच मरम्मत कर रहा है, ग्यारह बेंच, ठीक है। और बी जो है वो एक घंटे में कितना बेंच मरम्मत कर रहा है? बी कर रहा है आपका पाँच बेंच। जब ये दोनों मिल जाएंगे तो एक घंटे में कितना बेंच मरम्मत कर देंगे? तो ग्यारह और पाँच कितना हो जाएगा? सोलह। सोलह बेंच जो है ये और बी अगर मिल जाएंगे तो एक घंटे में इतना बेंच को मरम्मत कर देंगे, सोलह बेंच को। लेकिन आपसे क्या पूछा है कि ये चौंसठ बेंच को मरम्मत करने में ये और बी जब मिल के काम करेंगे तो कितना घंटा लगेगा? तो बेंच कितना है? चौंसठ बेंच मरम्मत करना है। अब जब दोनों मिल जाते हैं तो एक घंटा में सोलह बेंच मरम्मत करते हैं, तो चौंसठ बेंच को मरम्मत करने में कितना समय लगेगा? तो इसको सोलह से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो सोलह चक कितना हो जाता है? चौंसठ, ठीक है। यानी कि चार घंटा लगेगा। ये और बी अगर यदि दोनों मिलकर काम करेंगे तो चौंसठ बेंच को मरम्मत कर देंगे। ऑप्शन नंबर तीन इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope ये सवाल अच्छे से आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, अगले सवाल पर। साथ में वीडियो को आप लोग जरूर लाइक करेंगे और शेयर भी करने का कोशिश करेंगे। अब इस प्रश्न को देखिए, ये बहुत ही अच्छा सवाल है। क्या बोला गया? आकाश एक कार्य को इक्कीस दिनों में कर सकता है और दिया उसी कार्य को तिरसठ दिनों में कर सकती है। सामान्य कार्य को पूरा करने में लगने वाला समय ज्ञात करें यदि वे एकांतर दिनों में काम करते हैं, ठीक है। यानी एक दिन आकाश काम करेगा तो एक दिन दिया। और आपसे बोला है कि आकाश कार्य को शुरू करता है, आरंभ करता है। तो सबसे पहले यहाँ लिखेंगे आकाश, ठीक है। आकाश जो है वो कितना दिनों में कर रहा है? आकाश कर रहा है आपका इक्कीस दिन में, ठीक है। और दिया कितना दिन में कर रही है? तो यहाँ हम लिखेंगे दिया, दिया कर रही है कितना दिन में? तिरसठ दिन में, ठीक है। तो यहाँ से हम टोटल वर्क निकाल लेंगे, इन दोनों का एलसीएम ले लेंगे। इक्कीस और तिरसठ का एलसीएम कितना होता है? सिक्सटी थ्री होता है। अब यहाँ देखिए कि इसका कार्य क्षमता कितना हो जाएगा। अब इक्कीस से तिरसठ कितना बार में जाएगा? तीन बार में, ठीक है। तो आकाश का कार्य क्षमता कितना हो गया? तीन। और तिरसठ से तिरसठ कितना बार में जाएगा? एक बार में। तो दिया की कार्य क्षमता कितना हो गया? एक हो गया। अब आपको यहाँ समझना है कि आकाश जो है वो कार्य शुरू कर रहा है, तो पहले दिन आकाश काम करेगा, आकाश का कार्य क्षमता कितना है? तीन। यानी आकाश जो है पहले दिन कितना काम करेगा? आपका काम करेगा तीन काम, ठीक है। दूसरे दिन आकाश नहीं काम करेगा, कौन काम करेगी? दिया। और दिया का कार्य क्षमता कितना है? एक। तो दिया को हम क्या लिखते हैं? डी, ठीक है। दिया को हम लिखते हैं डी समझने के लिए शॉर्ट में। तो दिया को हम लिखें डी और दिया काम करेगी एक, ठीक है। फिर ये आपका रिपीट होते जाएगा। तीसरे दिन फिर से आपका आकाश आ जाएगा और आकाश का कार्य क्षमता कितना है? तीन। और चौथे दिन फिर से दिया आ जाएगी और दिया की कार्य क्षमता कितना है? एक। और इसी तरह आपका रिपीट होते जाएगा, ठीक है, क्योंकि एकांतर काम कर रहे हैं। तो यहाँ गौर करने वाली बात ये है कि देखिए यहाँ अगर दो दिन को देखा जाए, क्योंकि हर दो दिन में आपका क्या हो रहा है? रिपीट हो रहा है। पहले दिन आपका आकाश, दूसरे दिन दिया, तो पहले दिन आकाश तीन काम किया और दिया एक काम की, तो ये दोनों अगर यदि मिल जाएंगे तो दो दिन में कितना काम हो जाएगा? चार काम हो जाएगा। यहाँ गौर से समझिएगा कि दो दिन में, टू डेज में, दो दिन में कितना काम पूरा हो रहा है, चार काम, ठीक है, चार वर्क डन हो रहा है। कैसे समझ में आया? पहले दिन आकाश तीन काम कर रहा है, दूसरे दिन दिया एक काम कर रही है, तो दो, दो दिन हो गया, एक दिन आकाश काम किया, एक दिन दिया, दो दिन में कितना काम, तीन और एक चार काम। समझ पाए कि दो दिन में कितना काम हो गया, यहाँ चार काम हो गया। अब आपको क्या करना है, टोटल वर्क कितना है, तिरसठ है, ठीक है। अब ये जो चार आया है वर्क, ये तिरसठ के बराबर आपको ले जाना है, तो चार में हम कितना गुना करें कि इस तिरसठ के पास जाना है, ठीक है। तिरसठ से आपको आगे नहीं जाना है, तिरसठ तक जा सकते हैं या उसके नीचे रह सकते हैं, ठीक है। तो इस चार में अगर यदि हम गुना का करेंगे पंद्रह, तो कितना हो जाएगा, पंद्रह चौक साठ, यानी कि साठ काम हो गया। यहाँ गुना का पंद्रह किए तो दिन में भी आपको गुना का पंद्रह करना होगा, ठीक है। तो यहाँ कितना हो जाएगा, पंद्रह में दो से गुना करेंगे तो तीस दिन, ठीक है। तो तीस दिन में यहाँ देखिए कितना काम हो गया आपका, साठ काम हो गया है, ठीक है। तीस दिन में साठ काम हो गया है। और काम कुल कितना करना है, तिरसठ काम करना है। अब अगले दिन कौन काम करेगा, अब यहाँ तक बराबर हो गए, अगले दिन फिर से आपका आकाश शुरू करेगा काम, ठीक है। तो आकाश की कार्य क्षमता कितना है, तीन। अब अगले दिन यानी इकतीसवां दिन, अगला दिन आपका तीन काम आकाश करेगा, ठीक है। तो ये जोड़ दीजिए, टोटल काम कितना हो गया, साठ और तीन तिरसठ काम हो गया। और तीस और एक दिन और जोड़े देंगे तो कितना हो जाएगा, इकतीस दिन, यानी कि इकतीस दिन में ये टोटल वर्क जो है वो डन हो जाएगा, तिरसठ काम हो जाएगा। तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। I hope ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा, मैंने आपको बारीकी से समझाया है। अगर नहीं समझ में आएगा तो वीडियो को एक बार फिर से देखिएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब हम बढ़ते हैं अगले सवाल पर, नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इस प्रश्न का आंसर करेंगे। इसमें क्या बोला गया है, कोई किराना व्यापारी पंद्रह प्रतिशत लाभ पर चावल को बेचता है, ठीक है, और बाजार के वजन से बीस प्रतिशत कम वजन को उपयोग में लाता है, तो उसके द्वारा अर्जित लाभ प्रतिशत बताइए। अब यहाँ समझिए कि कोई किराना व्यापारी है, ठीक है, कौन है, किराना व्यापारी है, जिसका कॉस्ट प्राइस मान लेते हैं कितना है, सौ है, ठीक है। इस सौ वाली वस्तु को पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेच रहा है, यहाँ पहले बोल दिया है, तो पंद्रह प्रतिशत इसमें हम जोड़ देंगे तो कितना सेलिंग प्राइस निकल जाएगा, एक सौ पंद्रह हो जाएगा। एक सौ पंद्रह आपका क्या निकल गया, सेलिंग प्राइस निकल गया। लेकिन क्या बोला है कि बाजार के वजन से बीस प्रतिशत कम वजन का उपयोग करता है, यानी कि ये सौ के जगह आप सौ नहीं देता है, बीस प्रतिशत आपका कम देता है। तो बीस प्रतिशत इसमें से हम घटा देंगे सौ में से, तो कितना आ जाएगा, अस्सी आ जाएगा। यानी सौ के जगह ये कितना दे रहा है, अस्सी, और इस अस्सी वाली वस्तु को ये कितना में बेच रहा है, तो एक सौ पंद्रह में बेच रहा है। इसका एक्चुअल कॉस्ट प्राइस कितना है, अस्सी, और बेच रहा है कितना, एक सौ पंद्रह में। तो कितना इसको प्रॉफिट हो गया, इसको प्रॉफिट कितना हुआ है, तो प्रॉफिट अगर देखिएगा तो यहाँ पैंतीस का लाभ हो रहा है, ठीक है, कितना का, थर्टी का फाइव का लाभ हो रहा है, ठीक है। तो इसको परसेंटेज में निकाल देना है, तो लाभ गुना सौ यानी पैंतीस गुना का कितना हो जाएगा, सौ। इसको अच्छे से थोड़ा सा लिख देता हूँ, लाभ गुना क्या हो जाएगा सौ, अब बटा क्रय मूल्य। क्रय मूल्य आपको ये सौ नहीं लेना है, ये एक्चुअल इसका कॉस्ट प्राइस कितना है अस्सी, अस्सी से इसको डिवाइड कर देंगे, ठीक है। बीस से काटेंगे तो बीस चौक अस्सी और बीस पच्चे सौ, यानी पैंतीस को पाँच से गुना करेंगे कितना आ जाएगा, पैंतीस को पाँच से गुना कीजिए तो आएगा आपका पच्चीस पच्चीस और पाँच या पंद्रह और दो सत्रह, एक सौ पचहत्तर डिवाइड बाई चार, तो चार से इसको कैंसिल करेंगे कितना बार में, चार चक सोलह, एक बच गया पंद्रह, चार तिया बारह हो गया कितना तीन तीस, तो सात चौक अट्ठाईस, दो बीस, चार पचे बीस, यानी कि तैतालीस पॉइंट पचहत्तर प्रतिशत इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर चार में दिया हुआ है। I hope ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा कैसे इसको बनाएं। बेईमान व्यापारी वाला सवाल आपके एग्जाम में मिनिमम दो जरूर रहेगा, ठीक है। और ऐसा वाला सवाल मैंने पिछली क्लास में भी कराया है आपको। अब अगले प्रश्न पर आते, नेक्स्ट क्वेश्चन पर इस प्रश्न का आंसर निकालेंगे। देखिए इसमें क्या बोला गया है, यदि आठ एवं चौबीस का तीसरा समानुपात ये है और चार और सोलह का मध्य अनुपाती बी है, तो ये बटा बी का मान क्या होगा, ये आपसे पूछा गया है। तो तीसरा समानुपाती कैसे निकालते हैं, सबसे पहले आप इसको समझिए। तीसरा समानुपाती निकालने का तरीका होता है ये बटा बी, क्या होता है, ए बटा बी बराबर होता है बी बटा सी, क्या होता है, बी बटा सी होता है। यहाँ समझ पाए, ए बटा बी बराबर बी बटा सी। अब इसको मान लीजिए ए और इसको मान लीजिए बी, और तीसरा जो निकलेगा वो क्या होगा, सी होगा, ठीक है। तो ये आपका दे दिया कितना है आठ, ठीक है, ये कितना है आठ, इसको थोड़ा अच्छे से लिख देता हूँ। ये आपका दे दिया है आठ, तो यहाँ लिखेंगे कितना आठ। उसके बाद बी भी दे दिया है, बी कितना है चौबीस, तो यहाँ लिखेंगे चौबीस बराबर बी बटा सी, तो बी कितना है चौबीस है, तो फिर से यहाँ लिखेंगे चौबीस और बटा का सी, सी जो निकलेगा यही आपका तीसरा समानुपाती होगा, ठीक है। तो आठ से इसको कैंसिल करेंगे तो आठ तिया चौबीस, ठीक है, तीन बार में जाएगा, कितना बार में जाएगा आपका तीन बार में, तो यहाँ हम तीन लिखें। अब इस चौबीस गुना तीन ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो सी बराबर कितना आ जाएगा चौबीस तिया बहत्तर। ये आपका आ गया क्या तीसरा अनुपाती, ठीक है। और तीसरा अनुपाती को इसमें क्या माना है, ये माना है, ठीक है, यानी कि ये बहत्तर आया वो ए के बराबर आया, ठीक है, ए के बराबर, तीसरा अनुपाती के बराबर। अब आप यहाँ समझेंगे इस प्रश्न में, इसमें क्या बोला, चार एवं सोलह का मध्य अनुपाती, तो मध्य अनुपाती क्या होता है, रूट अंडर ए बी होता है, रूट अंडर ए बी जो होता है वो मध्य अनुपाती होता है, ठीक है। तो आप इसको मान लीजिए ए और इसको मान लेंगे बी, इन दोनों को रूट के अंदर कर देंगे, तो रूट के अंदर कर दीजिए तो चार गुना का कितना हो जाएगा सोलह, ठीक है। आपको ध्यान में रखना है कि मध्य अनुपाती जब भी बोला जाए तो रूट अंडर क्या होता है, ए बी होता है, वही हम यहाँ किए, तो यहाँ क्या हो जाएगा सोलह चक चौसठ, और चौसठ किसका रूट है आठ का, ठीक है, किसका है आठ का है।
और ये आपका मध्य अनुपाती किसके बराबर है, बी के बराबर, यानी कि ये आठ जो निकला वो आपका क्या है, बी है, ठीक है। अब यहाँ समझिए, तो आपसे क्या पूछा, ये बटा बी का मान क्या होगा, तो ये मेरा कितना आया निकल के बहत्तर और बी कितना आया आठ, तो ये आपका हो गया बहत्तर और बटा बी करना है, बी कितना है आठ। अब इसको कैंसिल कर दीजिए तो आठ से कितना बार में जाएगा बहत्तर, नौ बार में, ठीक है। तो ये बटा बी बराबर क्या आ जाएगा नौ। तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर क्या होगा नौ, ऑप्शन नंबर तीन यहाँ आपका सही आंसर हो जाएगा। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ेंगे, साथ में आप लोग वीडियो को लाइक करेंगे और जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करते जाएंगे। अब इस प्रश्न को देखिए, यहाँ क्या बोला गया, ये सिंप्लीफिकेशन का सवाल है, तो सिंपल इसको सॉल्व करते जाते हैं। पूर्णांक हटाएंगे तो तीन तीन नौ और एक कितना हो जाएगा दस, दस बटा कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा। उसके बाद क्या डिवाइड, तो डिवाइड को जब गुना में बदलेंगे तो बटा आपका क्या हो जाएगा पलट जाएगा, ठीक है, बटा आपका क्या होगा पलट जाएगा। तो यहाँ हम इसको क्या करेंगे पलट देंगे, सात छः कितना हो जाएगा बयालीस और तीन पैंतालीस बटा सात होगा, तो उल्टा करेंगे तो क्या हो जाएगा सात बटा पैंतालीस हो जाएगा, ठीक, समझ में आया। उसके बाद फिर से आपका गुना है तो गुना का साइन देंगे, दो एकम दो और एक कितना हो जाएगा तीन बटा दो। आगे फिर गुना है फिर करेंगे सात तिया इक्कीस और एक कितना हो जाएगा बाईस, बाईस बटा कितना हो जाएगा सात। अब इसको कैंसिल कर देंगे, इसको क्या करें कैंसिल कर दिए, ये सात से ये सात कैंसिल, ठीक, ये तीन से ये तीन कैंसिल। उसके बाद देखिए आप यहाँ अगर दो से इसको काटेंगे तो दो से ये कितना बार में पाँच बार में कैंसिल हो जाएगा, पाँच से ये कितना बार में हो जाएगा नौ बार में कैंसिल हो जाएगा। और इसके बराबर आपको दे दिया है, यहाँ क्या दिया है इसके बराबर आपका है पी पर पावर वन बाई टू है, ठीक है, वन बाई टू। अब यहाँ देखिए इधर आपका क्या बचा, इधर बचा ऊपर में बाईस केवल और नीचे क्या बचा नौ, तो बाईस बट्टा का नौ लिखेंगे और बराबर क्या है पी के पावर में वन बाई टू, ठीक है। तो यहाँ देखिए पी के पावर में वन बाई टू जब भी लिखा जाता है तो वन बाई टू का मतलब होता है अंडर रूट, क्या होता है अंडर रूट, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं पी अंडर रूट, इस प्रकार से भी इसको हम लिख सकते हैं, ठीक है। ये जो पी वन बाई टू है उसको अंडर रूट में पी भी लिख सकते हैं। अब जब रूट ये हटाएंगे तो इधर क्या हो जाएगा स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो पी बराबर आपका क्या हो जाएगा बाईस बटा नौ, ठीक है, का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। जब ये पावर में वन बाई टू है वो रूट के बराबर है, रूट इधर हटाएंगे तो आपका स्क्वायर में चला आएगा, तो बाईस का स्क्वायर और नौ का स्क्वायर, तो बाईस का स्क्वायर कितना होता है चार सौ चौरासी, फोर एटी फोर, और नौ का स्क्वायर कितना होता है इक्यासी। तो इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा चार सौ चौरासी बटा इक्यासी, ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope समझ में आया होगा कि कैसे इस प्रकार के सिंप्लीफिकेशन सवाल को आपको सॉल्व करना है।
अब हम बढ़ते हैं अगले सवाल पर, नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इस प्रश्न का आंसर आप लोग निकालेंगे। ये आपका चक्रवृद्धि ब्याज का सवाल है और बहुत ही बेहतरीन सवाल है। एग्जाम में इस टाइप के प्रश्न आपका समय लेता है। तो यहाँ देखिए क्या बोला गया है, यदि ब्याज की दर पहले वर्ष, ब्याज की दर पहले वर्ष कितना है सोलह प्रतिशत, दूसरे वर्ष ब्याज की दर कितना है बीस प्रतिशत, तीसरे वर्ष ब्याज की दर कितना है पंद्रह प्रतिशत, मूलधन आपको दे दिया है पंद्रह हजार, तो ये तीन वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा ये आपसे पूछा गया है। तो इस सवाल को आप कैसे सॉल्व कीजिएगा, दो तरीका होता है, एक बेसिक से जा सकते हैं और एक हम बताते हैं उसको आप समझिए। इस सोलह प्रतिशत को हम क्या लिख सकते हैं, पहले कितना है सोलह प्रतिशत है, ठीक है। तो सोलह प्रतिशत को यहाँ आप देखते जाइए, सोलह प्रतिशत को अगर प्रतिशत हम हटाएंगे तो कितना लिखेंगे सोलह बटा सौ, ठीक है। इसको कैंसिल करेंगे तो चार चक सोलह और ये हो जाएगा आपका पच्चीस चौक सौ, यानी कि ये सोलह प्रतिशत को हम चार बटा क्या लिख सकते हैं पच्चीस लिख सकते हैं, चार बटा पच्चीस, ठीक है। और ये आपका नीचे वाला क्या होता है मूलधन होता है, आपको पता होगा। ये नीचे वाला क्या होता है पी होता है, और ये ऊपर वाला क्या होता है आपका इंटरेस्ट होता है, ब्याज होता है, आई होता है, ठीक है। इस दोनों पॉइंट को आप ध्यान में रखिएगा। फिर आपका क्या है बीस प्रतिशत, तो बीस प्रतिशत को अगर यदि हम हटाएंगे, ठीक है, इसी तरह इसको कैंसिल करेंगे तो ये आपका आ जाएगा एक बटा पाँच। ध्यान में रखिए कि कैसे हम कर रहे हैं। फिर आपका ये है पंद्रह प्रतिशत, और पंद्रह प्रतिशत को जब हम हटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा तीन बटा बीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा तीन बटा बीस, ठीक है। तो आपको पता है कि अभी मैंने बताया कि ये नीचे वाला क्या होता है पी होता है, यानी कि मूलधन, और ऊपर वाला आई होता है, यानी कि इंटरेस्ट होता है, ठीक है। अब यहाँ लिखेंगे हम क्या पी, ठीक है, यानी कि मूलधन, और ये यानी कि अमाउंट होता है। अमाउंट किसको बोलते हैं चक्रवृद्धि मिश्रधन को, यानी ब्याज और मूलधन जोड़ देंगे तो चक्रवृद्धि मिश्रधन निकल जाता है। तो पहले वर्ष है सोलह प्रतिशत, और सोलह प्रतिशत का मतलब कितना आया पच्चीस बटा चार, तो मूलधन हम मान लें नीचे का पच्चीस, तो यहाँ हम लिखेंगे कितना पच्चीस, और उसमें से ब्याज अगर जोड़ देंगे, ऊपर वाला ब्याज चार है, पच्चीस में चार जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा उनतीस, और उनतीस आपका क्या आ गया ये चक्रवृद्धि मिश्रधन आ गया, ठीक है। उसी प्रकार से इसमें करेंगे, बीस प्रतिशत का मतलब होता है पाँच, पाँच में एक का ब्याज तो ये कितना हो जाएगा छः, इस प्रकार से रेशियो बनते जाएगा। तीन वर्ष है, फिर पंद्रह प्रतिशत है, और पंद्रह प्रतिशत को फ्रैक्शन में लिखेंगे कितना आया तीन बटा बीस, यानी कि मूलधन आपका बीस है तो तीन उस पर ब्याज है तो आपका अमाउंट कितना हो जाएगा तेईस हो जाएगा, ठीक है। अब इसको क्या कर दीजिए गुना कर दीजिए। अगर यदि ये कैंसिल होगा तो आप इसको कैंसिल भी कर सकते हैं, क्रॉस इसको देखिए दो से काट सकते हैं, बीस को दस बार में, दो से इसको काट सकते हैं तीन बार में, क्रॉस कटता है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब इसको गुना कर दीजिए तो 25 गुना पाँच एक सौ पच्चीस और 10 से गुना करेंगे तो 125 पर एक जीरो इतना आ जाएगा, ठीक है। प्रिंसिपल यानी मूलधन। अब इसको हम गुना करेंगे तो 23 को गुना कीजिए तीन से तो तेईस तिया कितना होता है उनहत्तर, और उनहत्तर में गुना करना है आपको उनतीस, ठीक है। उनहत्तर गुना उनतीस इतना आपको थोड़ा सा करना होगा, ठीक है। उनहत्तर गुना उनतीस करेंगे तो कितना आ जाएगा, नौ नौ इक्यासी एक, बाकी हाथ में आठ, नौ छः कितना होता है चौवन, चौवन और आठ कितना होता है बासठ, तो बासठ यहाँ हो जाएगा। फिर दो से गुना करेंगे तो नौ दूना अठारह और छः दूना बारह। अब इसको जोड़ेंगे तो एक, आठ और दो दस, छः दो आठ और एक कितना हो जाएगा, कहीं मिस्टेक हुआ गुना में, नौ नौ इक्यासी के एक, नौ छः चौवन, चौवन और आठ कितना हो गया बासठ, ठीक है। नौ दूना अठारह का आठ, छः दूना बारह और एक यहाँ कितना हो जाएगा तेरह हो जाएगा, ठीक है। तो एक और एक, आठ और दो कितना हो गया दस, छः तीन नौ और एक बाकी हाथ में था दस, एक और एक दो, कितना आ गया दो हजार एक आया, ठीक है। तो यहाँ हम लिखेंगे दो हजार एक, दो हजार एक आपका क्या आ गया चक्रवृद्धि मिश्रधन आ गया, ठीक है। तो ये आपका हो गया मूलधन, ये हो गया चक्रवृद्धि मिश्रधन। चक्रवृद्धि मिश्रधन में क्या होता है मूलधन और ब्याज शामिल होता है। तो इसमें से इसको अगर घटा देंगे तो आपका क्या निकल जाएगा ब्याज निकल जाएगा, चक्रवृद्धि ब्याज। तो 1250 में 2001 को अगर यदि घटाएंगे तो 751 आएगा, कितना 751। ये आपका हो गया क्या चक्रवृद्धि ब्याज। ये यूनिट में आया है, ध्यान में रखिएगा, ये किस में आया है यूनिट में आया है। और आपका प्रिंसिपल कितना है मूलधन 1250 और एक्चुअल में क्वेश्चन में कितना दिया है 15,000, यानी कि ये 1250 जो है वो 15,000 के बराबर है। 1250 यूनिट, यूनिट में है, ठीक है। 1250 यूनिट किसके बराबर है 15,000 के बराबर है। तो यहाँ से हम एक यूनिट का वैल्यू निकाल लेंगे, एक जीरो से एक जीरो, पच्चीस से काटेंगे तो पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पच्चीस से इसको काटेंगे तो पच्चीस छक डेढ़ सौ पर एक जीरो, फिर इसको कैंसिल करेंगे पाँच से तो एक यूनिट बराबर कितना आ जाएगा बारह पच्चीस साठ, बारह, एक यूनिट बराबर बारह आ गया। हमको चाहिए कितना यूनिट का वैल्यू सात सौ इक्यावन, क्योंकि यही मेरा चक्रवृद्धि ब्याज है। तो सात सौ इक्यावन यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, तो यहाँ इसको क्या करेंगे बारह से गुना कर देंगे, एक यूनिट का बारह तो सात सौ इक्यावन यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, ठीक है। अब इसको गुना कर दीजिए, बिल्कुल आसान है, बारह एकम बारह, ठीक है, दो बाकी हाथ में एक, बारह पच्चीस साठ और एक कितना हो गया इकसठ, बाकी हाथ में छः, बारह सते कितना हो गया चौरासी और छः कितना हो गया नब्बे, यानी कि नौ हजार कितना आ गया बारह, नौ हजार बारह ये आपका हो गया चक्रवृद्धि ब्याज है ना, कंपाउंड इंटरेस्ट ये आ गया, जो कि ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है। बिल्कुल आसान तरीके से मैंने आपको बताया, इतना समझाने के लिए मैंने आपको लिखा हूँ ये परसेंटेज हटाने का, नहीं डायरेक्ट हम यहाँ से इसको सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। तो आप ऐसे बनाएंगे एक यूनिट का वैल्यू निकाल के तो आप कम समय में निकाल सकते हैं, नहीं तो आपका क्या होगा पूरा निकालिएगा तो कैलकुलेशन आपका ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। सवाल तो वैसे ही भी बन जाएगा लेकिन इसमें आपका कैलकुलेशन कम होगा।
अब हम बढ़ते हैं अगले सवाल पर, नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इस प्रश्न को देखिए, इसमें क्या बोला गया है, बारह से विभाज्य दो अंकीय सबसे बड़ी संख्या और आठ से विभाज्य दो अंकीय सबसे छोटी संख्या का लघुत्तम समापवर्तक क्या है, यानी एलसीएम। बारह से विभाज्य होने वाली दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या, बारह से जो कट जाए वो दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तो दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या कितना हो सकता है, निन्यानवे। दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या कितना होता है, निन्यानवे। इससे आगे जाएंगे तो सौ हो जाएगा, जो कि तीन अंकों का हो जाएगा। तो ये देखिए, ये निन्यानवे जो है वो बारह से कट रहा है क्या? अगर यदि कट जाएगा तो बारह से कटने वाली दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या यही हो जाएगी। तो बारह से निन्यानवे आपका नहीं कटेगा। इसके पहले आपका क्या होता है, निन्यानवे पहले अंठानवे, अंठानवे ये कटेगा बारह से नहीं कटेगा। उसके पहले क्या हो जाएगा आपका संतानवे, संतानवे भी बारह से कटेगा नहीं कटेगा। छियानवे, छियानवे बारह से कट जाएगा, ठीक है। तो यही आपका हो जाएगा बारह से कटने वाली दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या छियानवे। समझ में आया आपको? बारह से जो कट जाए वो दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन हो गया, छियानवे। आगे क्या बोला गया है कि आठ से विभाज्य दो अंकीय सबसे छोटी संख्या। अब आठ से कटने वाली दो अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन हो सकता है, जो आठ से कट जाए सबसे छोटी। अगर यदि दो अंकों का आपका दस से स्टार्ट होता है, ठीक है, दो अंकों का, तो दस जो वो आठ से नहीं कटेगा, ग्यारह आठ से कटेगा नहीं कटेगा, बारह आठ से कटेगा नहीं कटेगा, उसके बाद तेरह आपका कटेगा नहीं कटेगा, चौदह नहीं कटेगा, पंद्रह कटेगा नहीं कटेगा, सोलह कट जाएगा, ठीक है। ऐसा आपको समझाने के लिए मैं लिख रहा हूँ, डायरेक्ट हम सोलह लिख सकते थे, ठीक है। तो सोलह जो है वो आठ से कटने वाली सबसे छोटी संख्या है दो अंकों वाली, ठीक है। दो अंकों वाली सबसे छोटी संख्या आठ से कटने वाली कितना है, सोलह। अब इन दोनों का एलसीएम निकाल लीजिए। आपसे क्या पूछा, लघुत्तम, तो छियानवे और सोलह का एलसीएम कितना होता है, छियानवे और सोलह, इन दोनों का अगर यदि एलसीएम निकालेंगे तो कितना आपको मिलेगा, एलसीएम आपको छियानवे ही मिलेगा। कितना आएगा, छियानवे और सोलह का एलसीएम छियानवे ही हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर तीन में दिया हुआ है, ठीक है। I hope आपको ये सवाल भी अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अब इस सवाल को देखिए, फिर से आपका बेईमान दुकानदार वाला सवाल आ गया है। तो इसको आप देखिए कितना इंपॉर्टेंट ये सवाल है। एक दुकानदार दो तरह से अपने ग्राहक को धोखा देता है, ठीक है। एक दुकानदार जो है वो ग्राहक को दो तरीकों से चीट करता है, धोखा देता है। क्या बोला, वह शुद्ध शहद में बीस प्रतिशत पानी मिला देता है, ठीक है, और शहद की कीमत पंद्रह प्रतिशत बढ़ा देता है। एक तो आपको क्या किया, बीस प्रतिशत पानी मिला दिया शहद में, फिर पंद्रह प्रतिशत कीमत क्या कर दिया, बढ़ा दिया। अब आगे बोला है वह चालीस केजी शुद्ध शहद के लिए तीस रुपये प्रति केजी की दर से भुगतान करता है, तो इसे बेचकर उसे कितना लाभ होगा, इसे बेचकर कितना लाभ होगा। तो समझिए कि शुद्ध शहद कितना है, चालीस केजी, ठीक है। तो यहाँ हम लिखेंगे शुद्ध शहद, ठीक है, प्योर जो हनी है, हनी को शहद बोलते हैं, ठीक है। शुद्ध शहद कितना है, यहाँ हम लिख देते हैं शहद, ठीक। शुद्ध शहद आपको दे दिया है चालीस के जी, कितना? चालीस के जी है शुद्ध शहद, और प्रत्येक केजी का कीमत कितना है? तीस रुपये पर केजी, यहाँ बोला है ना, तो यह कीमत कितना हो जाएगा? ठीक है, चालीस के जी है, तीस रुपये प्रति के जी है, तो कीमत कितना हो जाएगा? तीस से इसको गुना कर देंगे तो चार तिया बारह सौ रुपया, ठीक है। ये आपका क्या हो गया? कीमत, ठीक है, कीमत हो गया। यहाँ समझ पाए, कीमत हो गया। अब ये क्या करता है, अब यहाँ से ये धोखा देना शुरू करता है। पहले क्या करता है, शुद्ध शहद में बीस प्रतिशत पानी मिला देता है, तो शुद्ध शहद कितना है? चालीस के जी। चालीस के जी में बीस प्रतिशत हम पानी मिला देंगे तो चालीस का बीस प्रतिशत निकालेंगे तो कितना आ जाएगा? चालीस का बीस प्रतिशत निकालिएगा तो चार दूना आठ आ जाएगा, ठीक है, आठ के जी, यानी कि आठ के के जी इसमें क्या कर रहा है? पानी मिला दे रहा है, तो कितना हो जा रहा है शहद? अड़तालीस के जी हो जा रहा है, ठीक है, कितना हो जा रहा है? अड़तालीस के जी पानी जब मिल जा रहा है, और कीमत भी कितना बढ़ा रहा है? पंद्रह प्रतिशत, ठीक है, कीमत कितना बढ़ा रहा है? पंद्रह प्रतिशत। तो पर केजी कीमत कितना है? तीस रुपया पहले था, यहाँ है ना, तीस रुपये पर केजी की दर से भुगतान कर रहा है। अब ये कीमत भी पंद्रह प्रतिशत बढ़ा दे रहा है, तो देखिए कीमत कितना बढ़ा रहा है, तीस का अगर यदि पंद्रह प्रतिशत निकालेंगे तो कितना आएगा? तीस का पंद्रह प्रतिशत निकालेंगे तो कितना आ जाएगा? पंद्रह तीय पैंतालीस, साढ़े चार रुपया आ जाएगा। कितना आ जाएगा? साढ़े चार रुपया। तो यहाँ कीमत कितना बढ़ा दे रहा है? प्लस का फोर पॉइंट फाइव, साढ़े चार रुपया बढ़ा दे रहा है। तो अब नया कीमत कितना हो जाएगा? पहले तीस था, अब चार पॉइंट पाँच और बढ़ा दिया, तो अब पर केजी कीमत कितना हो गया? चौंतीस रुपया पचास पैसा, ये पर केजी कीमत हो गया, ठीक है। यहाँ आप समझिएगा। अब देखिए कि यहाँ इसका कुल कीमत कितना हो गया, अब हनी हो गया अड़तालीस के जी और पर केजी का दाम कितना है? चौंतीस रुपया पचास पैसा। तो गुना कर देंगे तो कुल आपका कीमत निकल जाएगा कि कितना कुल आ जाएगा, ठीक है। तो आपका कुल कितना आ जाएगा, गुना करेंगे तो ये आपका आ जाएगा सोलह सौ छप्पन। अब गुना करके देख सकते हैं कितना आ जाएगा, सोलह सौ छप्पन आ जाएगा, ठीक है। इसको थोड़ा सा अच्छे से लिख देता हूँ, सोलह सौ छप्पन आ जाएगा। अब यहाँ देखिए इससे बोला गया है कि इसे बेचकर कुल कितना लाभ हुआ है, ठीक है। तो यहाँ आप गौर से देखेंगे तो इसका था कीमत कितना, बारह सौ रुपया, ठीक है, और बेच रहा है कितना, सोलह सौ छप्पन में, तो कितना इसको प्रॉफिट हो गया है, तो सोलह सौ छप्पन में बारह सौ घटा देंगे तो आपको मिल जाएगा चार सौ छप्पन, ठीक है, फोर फिफ्टी सिक्स इतना का इसको लाभ हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। समझ पाए सवाल को कैसे हम बनाए इसे, बिल्कुल आसान तरीका था। एक बार फिर मैं समझा देता हूँ। चालीस के जी शुद्ध शहद था, उसका कीमत तीस रुपये पर केजी था, तो पूरा कीमत इसका कॉस्ट प्राइस आ गया बारह सौ रुपया, ठीक है।
अब शुद्ध शहद में 20 प्रतिशत पानी मिला देता है, तो 20 प्रतिशत पानी का वैल्यू निकालेंगे, 40 का 20 प्रतिशत तो 8 आता है। तो अब शहद कितना हो गया, 48 केजी, ठीक है। और कीमत भी 20 प्रतिशत बढ़ा दे रहा है, पहले पर केजी कीमत था 30 रुपया, अब बढ़ा दिया 15 प्रतिशत, तो यानी कि चार रुपया पचास पैसा बढ़ा दिया, तो नया कीमत पर केजी हो गया चौंतीस रुपया पचास पैसा। तो कुल वैल्यू कितना हो जाएगा, तो अड़तालीस से इसको गुना कर दिए तो सोलह सौ छप्पन कुल इसका कीमत आ गया। तो बारह सौ वाली वस्तु को सोलह सौ छप्पन में बेच रहा है, तो कितना का प्रॉफिट हो रहा है, चार सौ छप्पन का। I hope आपको बहुत ही बेहतर से समझ में आ गया होगा, तो एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। अब अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। इस सवाल को देखिए, इसको भी सॉल्व करने का बहुत ही आसान तरीका है। क्या बोला गया, एक गांव की वर्तमान जनसंख्या कितना है, पचास हजार है। शहरों की ओर पलायन करने के कारण जनसंख्या में प्रतिवर्ष पाँच प्रतिशत की दर से कमी आती है, ठीक है। प्रतिवर्ष कितना कमी आ रहा है, पाँच प्रतिशत। तो दो वर्ष बाद गांव की जनसंख्या कितना होगा, ये आपसे पूछा गया है। तो पाँच प्रतिशत बराबर क्या होता है, इतना आपको आना चाहिए। मैंने पहले भी बता दिया है कि परसेंटेज टू फ्रैक्शन कन्वर्जन आना चाहिए। पाँच प्रतिशत को क्या लिख सकते हैं, प्रतिशत हटाएंगे तो नीचे सौ देंगे, पाँच बटा सौ। अब इसको काटेंगे तो कितना बार में हो जाएगा, बीस बार में, तो एक बटा बीस आ जाएगा, ठीक है, एक बटा बीस। तो ये आपका नीचे का क्या हो गया, पहले जनसंख्या वर्तमान, और इतना उस पर एक का कमी आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ देखिए पहले जनसंख्या कितना था, बीस, ठीक है, जनसंख्या बीस था। अब उसमें से एक कम गया, ठीक है, एक कम गया तो जनसंख्या कितना हो गया, उन्नीस। दो बार ऐसा हो रहा है, दो वर्ष, तो दो बार ऐसे करेंगे, बीस पहले था, फिर एक कम हो गया तो कितना हो गया, उन्नीस। कैसे ये कर रहे हैं आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। पाँच प्रतिशत मतलब होता है एक बटा बीस, तो वर्तमान जनसंख्या मान लीजिए नीचे का बीस है, उसमें एक का कमी आ रहा है तो उन्नीस आ जाएगा। दो बार ऐसा है, दो वर्ष, तो दो बार करेंगे। अब ये बीस का स्क्वायर करेंगे कितना आ जाएगा, चार सौ आ जाएगा, बीस का स्क्वायर चार सौ, ठीक है। इसको थोड़ा अच्छे से लिख देता हूँ। बीस का स्क्वायर कितना होता है, चार सौ हो गया आपका बीस का स्क्वायर, और उन्नीस का स्क्वायर कितना होता है, तीन सौ इकसठ। ये आपका जो चार सौ है ये वर्तमान जनसंख्या है, और तीन सौ इकसठ जो है वो दो वर्ष घटने के बाद जनसंख्या है, यानी कि ये चार सौ यूनिट जो है वो पचास हज़ार के बराबर है, क्योंकि आपका वर्तमान जनसंख्या कितना है, पचास हज़ार, यानी कि ये चार सौ यूनिट किसके बराबर है, पचास हज़ार के बराबर है, ठीक है, पचास हज़ार के बराबर है। तो यहाँ से हम एक यूनिट का वैल्यू निकाल लेंगे, दो जीरो से दो जीरो, चार से इसको काटेंगे तो कितना बार में जाएगा, चार एकम चार, ठीक है, एक दस, चार दूना आठ, ठीक है, चार दूना आठ हो गया, दो बीस, चार पचे बीस, यानी एक यूनिट का वैल्यू कितना आ गया, एक सौ पच्चीस। तो हमको कितना यूनिट का वैल्यू चाहिए, हमको चाहिए वर्तमान जनसंख्या दो वर्ष के बाद घट के तीन सौ इकसठ हो गया, तो तीन सौ इकसठ बराबर कितना, एक बराबर है एक सौ पच्चीस, तो तीन सौ इकसठ बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस से इसको गुना कर देंगे। अब इसको गुना करने का आसान तरीका क्या है समझिए, यहाँ तीन सौ इकसठ गुना का करना है आपको 125। तो अब इतना बड़ा संख्या को गुना कैसे करेंगे, तो यहाँ देखिए, अब यहाँ इसको हम तोड़ सकते हैं। क्या तोड़ सकते हैं कि 361 गुना 125 है तो 100 प्लस हम 25 कर सकते हैं, 100 प्लस 25 क्यों किए, क्योंकि ये गुना करने में आसानी होगा, ठीक है। 361 को आप 100 से गुना कर दीजिएगा तो बिल्कुल आसान हो जाएगा। 361 पर डबल जीरो, अब इसको 25 से गुना कर दिए 361 को, तो 25 से गुना करने में आसानी होगा। तो 25 से गुना करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, तो देखिए 25 से गुना करेंगे तो आपका आ जाएगा, गुना कर लीजिए 25 एकम 25 हो गया, और 25 छह के कितना हो गया 150, और 150 बाकी हाथ में 2 था तो 150 और 2 कितना हो गया एक सौ बावन, एक सौ बावन का 2 बाकी हाथ में कितना 15, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और 15, अब 25 को 3 से गुना करेंगे तो 25 दिए कितना हो गया 75, और 15 कितना हो जाएगा 75 और 15 90, इतना हो गया। अब इसको जोड़ दीजिए और इसको जोड़ेंगे तो आपको आ जाएगा 45,125, ठीक है, समझ पाए। तो ये हो जाएगा 2 वर्ष के बाद उस गांव की जनसंख्या, जो कि ऑप्शन नंबर 1 में दिया हुआ है, ठीक है। ये आपको बेस्ट तरीका मैंने आपको बताया है। I hope ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। तो आज की क्लास को हम यहीं समाप्त करते हैं, और जो भी साथी इस चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एक कमेंट जरूर बताइएगा कि आपको क्लास कैसा लगा, ठीक है। तो चलिए फिर आपसे मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद।